तो आज बातचीत करते हैं ग्रैनी स्मिथ के विषय में। जैसे आप नीचे देख पा रहे हैं, ये इसका ग्राफ्टिंग पॉइंट है और इसी साल मैंने फरवरी में इसकी ग्राफ्टिंग की थी। और सबसे पहले तो इसकी हाइट देखते हैं ज़रा, कितनी ज़्यादा इसकी हाइट है, कितनी इसने ग्रोथ ले रखी है। तो आप देखिएगा और देखते जाइएगा, ये ग्रैनी स्मिथ है और <coughs> ओ बल्ले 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 बल्ले, कितनी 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 ज़्यादा हाइट है, इतनी ज़्यादा इसकी ग्रोथ है। जैसे आप देख सकते हैं लगभग आठ फीट के करीब करीब इस कलम ने ग्रोथ ले रखी है। जैसे अभी आपने ये पौधा देखा तो ग्रैनी स्मिथ की अगर ग्रोथ की बात करें तो ये नंबर वन है, ग्रोथ ग्रोथ के मामले में नंबर वन है ग्रैनी स्मिथ। तो इसकी लीफ की अगर बात करें तो इसकी लीफ भी काफ़ी चौड़ी होती है। ये देखिए लीफ कितनी चौड़ी है इसकी और बिल्कुल ग्रीन होती है, डार्क ग्रीन। और यहाँ देखिए पिने भी इसने इसी साल बनना रखी है, तो इस साल तो कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि अभी तो ये नर्सरी पीरियड में ही है और अभी ऊपर से ये कटआउट भी हो जाएगी इसकी ग्रोथ। फरवरी जब भी समर अब विंटर में प्रूनिंग होगी तो इस विंटर में ग्रोथ को कटआउट किया जाता है, ऊपर से टॉप कर दिया जाता है। तो देखते हैं इसकी स्ट्रेंथ के हिसाब से कितनी ग्रोथ इसकी उड़ानी पड़ेगी। तो लीव्स भी इसकी काफ़ी हेल्दी होती है, चौड़ी चौड़ी होती है। तो <clears throat> आप लोग गाला के साथ साथ ग्रैनी स्मिथ भी लगा सकते हैं, जैसे मैंने लगा रखी है जगह जगह बीच बीच में ये ग्रैनी स्मिथ, और इसमें ग्रोथ का भी काफ़ी इशू नहीं है। और सबसे मेन जो इसका कार्य है, ये दूसरी वैरायटी को पोलन करेगा, दूसरी वैरायटी के लिए ये पोलिनेशन का काम करेगा काफ़ी अच्छा। तो अगर अच्छी पोलिनेशन आपको चाहिए, अगर आपने अच्छी क्रॉप लेनी है तो आप इसको भी ज़रूर लगाइएगा। ग्रैनी स्मिथ जैसे आपने देखा ग्रोथ वाइज काफ़ी अच्छा है, लीव्स इसकी काफ़ी चौड़ी है। और अगर अगर इस अगर इसके फ्रूट की बात करें तो इसका फ्रूट अंत तक ग्रीन रहता है, तो आपको इसमें कलर लाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, तो क्योंकि ये हरा ही बिकेगा आपके पास, लगभग जैसी डिमांड रहेगी डिमांड के हिसाब से इसके रेट मिलेंगे।